Rajasthan में सत्ता परिवर्तन के साथ ही दल बदल की राजनीति शुरू हो जाती है। अब राजस्थान में bjp की सरकार आ गई है, ऐसे में दल बदल की राजनीति फिर शुरू हो गई है। एक तरफ दोनों ही पार्टियां लोकसभा चुनाव की तैयारी में लगी है, लेकिन सेंधमारी फिर से शुरू हो चुकी है। कांग्रेस के कई बड़े दिग्गज चेहरे अब bjp का दामन थामने के लिए तैयार हो गए हैं। संकेत ये मिल रहे हैं कि bjp के नेता इन राज कांग्रेस के इन दिग्गजों से संपर्क साधने में लगे हैं। संकेत ये भी मिल रहे हैं कि कल दिल्ली में ये नेता bjp का दामन थाम सकते हैं। कई ऐसे नाम निकलकर सामने आ रहे हैं जो कांग्रेस में काफ़ी अनुभवी चेहरे हैं। उदयलाल आंजना राजनीति में काफ़ी लंबा अनुभव है। इसके साथ साथ ही जो है लालचंद कटारिया, जो कि कांग्रेस सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे, इनका नाम भी सामने आ रहा है। इसके साथ साथ ही वरिष्ठ नेता रीछपाल सिंह मिर्धा, इनका नाम भी निकलकर सामने आ रहा है। अगर ये तीनों नेता bjp का दामन थामते हैं तो इनके साथ इनके पदाधिकारी भी जो है bjp का दामन थाम सकते हैं। बांसवाड़ा डूंगरपुर से दो विधायकों के नाम भी सामने आ रहे हैं, वह भी bjp का दामन थाम सकते हैं। इसके साथ साथ बांसवाड़ा डूंगरपुर से चौदह सरपंच के नाम भी सामने आ रहे हैं कि यह भी bjp का दामन दाम थाम सकते हैं। अगर कांग्रेस के ये बड़े नेता bjp का दामन थामते हैं तो निश्चित तौर पर इनके साथ सैकड़ों की संख्या में कांग्रेस के पदाधिकारी और कार्यकर्ता भी bjp का दामन थाम सकते हैं। एक तरफ कांग्रेस लोकसभा चुनाव की तैयारी में लगी है, जीत को लेकर मंथन किया जा रहा है, दिल्ली में लगातार बैठकों का दौर चल रहा है, राजधानी जयपुर में भी बैठकों का दौर चल रहा है। कांग्रेस अपने एक एक पदाधिकारियों को जिम्मेदारी देने में लगी है। लेकिन जिस तरह लोकसभा चुनाव पास में आ रहे हैं, ऐसे में कांग्रेस के अनुभवी जो चेहरे हैं, अगर वह जो है bjp का दामन थामते हैं तो निश्चित तौर पर कांग्रेस की लोकसभा चुनाव में मुश्किलें बढ़ जाएंगी। पूर्व लोकसभा चुनाव में bjp ने पच्चीस की पच्चीस सीटें जीते थी, लेकिन इस बार कांग्रेस कह रही थी कि हम पच्चीस की पच्चीस सीटें जीतेंगे, लेकिन सेंधमारी शुरू हो चुकी है। और राजस्थान की परंपरा रही है, जैसे ही सत्ता परिवर्तन शुरू होता है दल बदल की राजनीति शुरू हो जाती है। अब एक बार फिर दल बदल की राजनीति शुरू हो चुकी है। हालांकि सियासी जानकारों की माने तो अगर यह तीन बड़े चेहरे bjp का दामन थामते हैं तो निश्चित तौर पर कांग्रेस के लिए मुश्किलें और बढ़ जाएंगी, क्योंकि कांग्रेस जिस तरह मंथन करने में लगी थी, मंथन के माध्यम से पार्टी के पदाधिकारियों को जिम्मेदारी दी जा रही थी, लेकिन अब लोकसभा चुनाव पास में है, ऐसे में काफ़ी अनुभवी वाले नेता अगर bjp का दामन थामते हैं तो मुश्किलें और बढ़ जाएंगी, क्योंकि लालचंद कटारिया वो चेहरा है जो जाट वोटर साधने में माहिर रहे हैं। हालांकि इस बार विधानसभा चुनाव में उनको टिकट नहीं दी गई, लेकिन वो अलग ही तरीके से मंथन करने में लगे थे। जब टिकट नहीं मिली तो अलग अलग चर्चाओं का दौर शुरू हो गया। चर्चाएं ये चली कि लालचंद कटारिया कभी भी bjp का दामन थाम सकते हैं। mahendrajeetmalviya की अगर बात करें, वो भी bjp के नेताओं के साथ संपर्क में हैं। इसके साथ साथ ही उदयलाल आंजना काफ़ी अनुभवी चेहरा है, लगातार कांग्रेस में जब तत्कालीन मुख्यमंत्री रहे Ashok Gehlot, उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे। mahendrajeet malviya का नाम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि mahendrajeet malviya का नाम जो है नेता प्रतिपक्ष की दौड़ में चल रहा था। कांग्रेस की ओर से उन्हें सी डब्ल्यू सी का सदस्य भी बनाया गया था, चार बार विधायक भी रहे थे। लालचंद कटारिया कैबिनेट मंत्री रहे, कृषि विभाग उनको दिया गया। वरिष्ठ नेता रीछपाल सिंह मिर्धा, मिर्धा परिवार से आते हैं और कांग्रेस में काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं। ऐसे में अगर ये चेहरे bjp का दामन थामते हैं तो निश्चित तौर पर मुश्किलें और बढ़ जाएंगी। डूंगरपुर बांसवाड़ा से दो विधायकों के नाम भी निकल कर सामने आ रहे हैं। अब चूंकि अलग अलग आंकलन लगाए जा रहे हैं, अलग अलग गणित बैठाने की कोशिश की जा रही है। सत्ता परिवर्तन की बात तो पहले से ही कांग्रेस और bjp करती हुई आ रही थी। राज्यसभा चुनाव से पहले भी सेंधमारी की कोशिश की बात सामने आ रही थी, लेकिन अब कह सकते हैं कि अब कांग्रेस की मुश्किलें और बढ़ती जा रही है। एक एक नेता कांग्रेस का दामन छोड़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। हालांकि bjp कार्यालय में bjp प्रदेश अध्यक्ष सी पी जोशी ने पहले ही संकेत दे दिए थे और उन्होंने कहा था हमारा संपर्क कांग्रेस के कई नेताओं के साथ है, जल्द ही ये नेता जो है bjp का दामन थाम सकते हैं और ऐसा ही देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी तक जो है उदयलाल आंजना, लालचंद कटारिया, रीछपाल सिंह मिर्धा की तरफ से किसी तरह का बयान निकलकर सामने नहीं आया है, लेकिन संकेत यही मिल रहे हैं कि अंदरूनी खाने से bjp के नेता इनसे संपर्क साधने में लगे हैं और कल दिल्ली में यह नेता जो है bjp का दामन थाम सकते हैं। इस तरह के संकेत मिलते हुए नजर आ रहे हैं। अगर ये नेता निश्चित तौर पर अगर bjp का दामन थामते हैं तो bjp जो है कांग्रेस की मुश्किलें और बढ़ जाएंगी। एक तरफ कांग्रेस और bjp लोकसभा चुनाव की तैयारी करने में लगी है। लोकसभा चुनाव की तैयारी में दोनों ही पार्टियां जनता का मन टटोलने में लगी है, लेकिन सेंधमारी दोनों ही पार्टियों की ओर से की जा रही है। पूर्व राज्यसभा चुनाव में तो कांग्रेस ने सेंधमारी की और सफल हो गई, लेकिन अब राज्यसभा चुनाव से पहले bjp सेंधमारी कर रही है। अगर ये सेंधमारी में bjp सफल होती है तो इसका फ़ायदा निश्चित तौर पर जो है लोकसभा चुनाव में bjp को मिलेगा। अगर यह चेहरे अगर bjp का दामन थामते हैं तो इनके साथ साथ कई और विधायक भी bjp का दामन थाम सकते हैं और इनके जिलों के, यूँ कहें कि इनके विधानसभा क्षेत्र से कई और पार्टी के पदाधिकारी भी bjp का दामन थाम सकते हैं। बहरहाल अब इन नेताओं को कांग्रेस कैसे रोकती है, अगर यह bjp में चल जाते हैं तो bjp को और एक मजबूती मिलेगी। Basant Pandey, T V nine, Jaipur.